Hello friend, welcome to MB classes, this is Minoo ma'am. आज की क्लास में जो हम लोग पढ़ने वाले हैं कंडीशनल टॉपिक, और कल कंडीशनल टॉपिक स्टार्ट हो गई थी। ओके, कल हम लोग बस ओनली इंट्रोडक्शन देखे थे, ओके, किसे कहते हैं और उसके कंडीशनल आपके वर्ड्स देखे थे, ठीक है। आज हम आप लोग को बोले थे कि कंडीशनल आपके रूल्स देखेंगे। ओके, चलिए देखते हैं हम लोग आज रूल्स। ओके, पहला ध्यान दीजिएगा, इसमें पढ़ना तो हम लोगों को तीन ही रूल, एक का आपका प्रेजेंट एंड आपका if present clause and आपका if past clause and if आपका पास्ट परफेक्ट क्लास, एक आपका अदर पढ़ना है डी वाला पढ़ना, तो उसमें देखिए चार ही रूल है। ओके, लेकिन मैं आप लोगों को ट्वेंटी सिक्स रूल पढ़ाऊंगी उस पार्ट को अलग अलग बना के। ओके, चलिए देख देख लेते हैं। ओके, ध्यान देगा, पहला जो हम लोग हेडिंग पढ़ने वाले हैं if clause in present tense, इसमें सारा प्रोसेस प्रेजेंट टेंस की बात होगी। ओके, देखते हैं। पहला देखिए पॉइंट, पॉइंट मतलब पहला रूल रियल कंडीशन, ठीक है। रियल कंडीशन मतलब हो जाएगा ट्रूथ, सत्य, ये बात हो गई कि नहीं ऐसा होता ही है। ओके, जैसे देखिए पहले जो इसकी हेडिंग बनेगी, पहले जो उसकी स्ट्रक्चर बनेगा, क्या बनेगा, इफ सिंपल प्रेजेंट टेंस. अब सिंपल प्रेजेंट टेंस का पहचान क्या होता है देख लीजिएगा। ओके, नो डाउट अगर नहीं पता है, और मैं टेंस के बाद जस्ट इसलिए ये पढ़ा रही हूँ। ओके, तो ये भी कहीं ना कहीं टेंस का है। अब कंडीशनल हो गया, आपके क्वेश्चन टैग वाला पार्ट हो गया, फिर वॉइस नरेशन, ये किसके पार्ट हैं, ये टेंस के ही सारे पार्ट हैं। ओके, वर्ब वाले पार्ट। चलिए सिंपल प्रेजेंट टेंस उसके बाद बनेगा, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। दोनों तरफ क्या बन रहे हैं, सिंपल प्रेजेंट, लेकिन इसमें क्या रहेगा इफ और इसमें क्या रहेगा सिंपल प्रेजेंट। फॉर एग्जाम्पल जैसे देखिए, if you heat ice, if you heat ice it melts. आपको पता है सभी को कि रियल कंडीशन, ये सत्य बात है कि अगर आप आइस को अगर हीट करते हैं तो क्या कर जाता है, मेल्ट्स कर जाता है, ये सभी को पता है। ओके, चलिए अब देखिए यहाँ पे इफ हो गया, अब यहाँ पे हिट क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, सिंपल प्रेजेंट होता है। अब इट के बाद देखिए यहाँ पे क्या है, मेल्ट्स क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म में यस लगा है, ठीक है। I hope ये रूल बन गया होगा, ठीक है। पेपर में यहाँ से गलतियाँ क्या बनाता है, और नो डाउट ये सिंगुलर है, मेल्ट्स कर सकते, मेल्ट कर देगा गलती। यहाँ पे हिट, यहाँ पे will you hit बना सकता है, क्योंकि if class के बाद फ्यूचर का टेंस का प्रयोग नहीं होता है, है ना। आगे देखेंगे हम लोग, ठीक है, क्यों नहीं होता है। अब सेकंड रूल क्या है, रूल यही है, सारे स्ट्रक्चर जो ये वाला बना है ना, स्ट्रक्चर यही बनेगा, लेकिन उसकी हेडिंग क्या है, जब वाक्य में ऑटोमेटिक कार्य हो जाए कोई, ठीक है। जैसे for example if you heat ice it turns to water. अब जब वाटर, जब आइस को जब आप मतलब हीट करते हैं, ठीक है, तो क्या हो ऑटोमेटिक किसमें कन्वर्ट हो जाता है, बदल जाता है, पानी में बदल जाता है। तो ये ऑटोमेटिक कार्य हो जाता है, इसमें आपको कोई कार्य करना नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये भी किसमें बनेगा, if simple present tense and simple आपका आगे भी प्रेजेंट टेंस। देखिए इट के बाद टर्न्स बना, अब ये भी इट, अब इसमें भी क्या बना के आता है, विल बना देता है। कहाँ, यहाँ पे विल बनाता है, जो कि गलत होता है। ओके, आगे देखते हैं तीसरा, तीसरा रूल क्या है, ये अलग है, थोड़ा सा थोड़ा सा अलग है, ठीक है। और ये रूल आपका सबसे वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पेपर में मोर टाइम से यहाँ पे क्वेश्चन पूछ चुका है इस वाले पॉइंट से, ठीक है, थर्ड वाले पॉइंट से, इसलिए मैंने इस पॉइंट को इंपॉर्टेंट बना दिया, इसे मत भूलिएगा, ठीक है। देखिए if plus के सिंपल प्रेजेंट टेंस बन रहा है, लेकिन उसके बाद क्या बना है, सिंपल फ्यूचर टेंस बन रहा है। सिंपल फ्यूचर टेंस का वचन होता है शैल विल के साथ क्या होता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, जो कि टेंस में हमने पढ़ाया है। देखते हैं if, if I go to Jaipur, go to verb का फर्स्ट फॉर्म है, go to Jaipur comma I will see Hawa Mahal. वो आपको जीएस का भी यहाँ से क्वेश्चन मिल गया, ठीक है। जयपुर, जयपुर में हवा महल कहाँ है, जयपुर में है। ये भी एक जीएस का भी क्वेश्चन यहाँ पे बन गया, ठीक है। लेकिन यहाँ जीएस नहीं, यहाँ पे इंग्लिश चल रहा है, देख लेते हैं फिर भी, ठीक है, जाना जरूरी है। ओके, अब देखिए यहाँ पे देखिए शैल विल, मतलब कि आई के साथ यहाँ विल, उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या बना है, यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म बना है। तो देखिए यहाँ पे आपका फ्यूचर सिंपल फ्यूचर हो गया, और ये इफ हो गया और सिंपल प्रेजेंट हो गया गो। ओके, अब यहाँ से एरर क्या पूछता है, एरर जो पूछता है, ठीक है, ये पार्ट तो वैसे छोड़ देता है, लेकिन इस पार्ट में हमेशा ध्यान दीजिएगा, आई गोल आई गो आपका यहाँ पे विल बना देता है, ठीक है, विल गो कर देगा, जो कि गलत हो जाएगा। ओके, इफ के बाद विल का फ्यूचर का, देखिए इफ के बाद फ्यूचर टेंस का प्रयोग नहीं होता है, ये आप ध्यान दीजिएगा। ओके, लेकिन मैंने देखा है स्पोकन में, लोग टॉकिंग में आ, कुछ भी बोल जाते हैं, तो स्पोकन का पार्ट देखिए वो अलग होता है, क्योंकि आपको पता है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन से माई सेल्फ ये my self ओ, ठीक है, नहीं दिया जाता इंट्रोडक्शन, लेकिन स्पोकन में इट्स राइट, ठीक है, आप बोल सकते हैं, चल जा सकता है, लेकिन ग्रामेटिकल पोर्शन में अगर बोलेंगे आपके एक दो मार्क्स जाएंगे, ठीक है। तो स्पोकन को ग्रामेटिकल को एक में नहीं हम मिला सकते हैं, ठीक है। चलिए देख सकते हैं आगे अगला क्या है क्वेश्चन, ठीक है, कंडीशन विथ इम्परेटिव। अब इम्परेटिव क्या होता है, जिसमें वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगता है वो क्या होता है, इम्परेटिव फॉर्म। जैसे मैं बोल दूँ गो, गो there, तो ये क्या सेंटेंस हो गया आपका, इम्परेटिव, ठीक है। जैसे मैं, मैं बोल दूँ कम हियर, कम हियर, अब यहाँ पे क्या है सेंटेंस, इम्परेटिव है, ओके। तो कंडीशन विथ इम्परेटिव से लग रहा है। अब इसका रूल क्या बनता है देख लेते हैं। If, if simple present tense comma imperative, आगे जो कामा के बाद ब-, बनेगा इम्परेटिव आपका सेंटेंस बनेगा। अब इम्परेटिव बता दिया कौन को, जैसे देखिए, ठीक है, इफ आई फील सिक, ठीक है, इफ ध्यान दीजिएगा रूल जो है, इफ सिंपल आई फील, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, ठीक है, sick comma call a doctor, call a doctor, आप कॉल क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो ये क्या है, इम्परेटिव है, ओके, ठीक है। इसमें भी गलती क्या बनाता है कि आई के बाद यहाँ पे विल बनाता है, जो कि गलत होता है। यही फॉर्मेशन बनाएगा, ठीक है, इफ के बाद आई, यू के बाद विल, यहाँ पे विल बना देगा, यहाँ पे विल, यहाँ पे आई, आई विल, यहाँ पे आई विल, जो कि गलत फॉर्म होगा। ये प्रोसेस पता होना चाहिए, ओके। आगे देख लेते हैं आपके फिफ्थ आपके रूल, पॉसिबिलिटी। पॉसिबिलिटी मतलब संभावना। अगर बात होगा तो सेंटेंस किस फॉर्मेशन में चेंज होगा, ठीक है, इफ प्लस के कैन, इफ प्लस के सिंपल प्रेजेंट टेंस, आगे विल सेल की जगह पे जो ये वाला फॉर्मेशन था ना, सेम ए, विल सेल की जगह पे मे ए माइट बात होगा, मे या तो माइट के स्थान पे बात हो रहा है, ठीक है, इनके वाला रूल यही है, लेकिन जब पॉसिबिलिटी बात होगी तब इस वाक्य में देख लेते हैं। जैसे देखिए इफ इट रेन्स, ठीक है, अगर बा-, बारिश होता है, ठीक है, द ऑफिस मे रिमेन क्लोज्ड, ठीक है। अब अगर आपके ऑप्शन में, ठीक है, अगर आपका विल भी आ जाए, सेल में जो भी माइट, ठीक है, आपको सबसे अच्छा जो आंसर लगाना पड़ेगा, आपको मे ही लगाना पड़ेगा, क्योंकि अगर बारिश होता है, ठीक है, तो ऑफिस रिमेन मतलब तुरंत क्लोज हो सकता है, ठीक है, ओके। तो ये संभावना है, बारिश अगर होता है जो भी, तो उसके बाद ये संभावना कि नहीं आपका, अ, ऑफिस बंद हो सकता, क्लोज हो सकता है, ठीक है। तो इसमें सबसे बेस्ट ऑप्शन में ही बनेगा, ठीक है। और अगर कुछ नहीं अगर मिल रहा है तो आप क्या बनाएगा, फिर जो सेल बिल बन रहा है वही चलेगा, हम्म, वही चलेगा ना, ओके। चले आज हम लोग फाइव रूल देखते हैं, इसके आपके ट्वेंटी सिक्स रूल हैं और इसके पाँच छः लेक्चर लेंगे हम लोग, पाँच छः मिनट जो भी पढ़ेंगे, ठीक है, और पाँच छः दिन में इसका ख़त्म कर देंगे। उसके बाद हम लोग जो टॉपिक पढ़ेंगे वॉइस, उसके बाद जस्ट नरेशन, ठीक है, फिर उसके बाद कंजक्शन, प्रीपोजिशन, आर्टिकल जैसे होगा वैसे चलेंगे, ओके। आर्टिकल पढ़ेंगे, okay, article it's important topic, okay. चलिए आई होप आप लोग क्लास को एंजॉय किए होंगे। अगर आप लोग की क्लास अगर हेल्पफुल है तो प्लीज़ फ्रेंड आप लोग शेयर करो वीडियो को, और जैसे सपोर्ट कर रहे हो सपोर्ट करते रहो। Thank you so much.